Hi guys, welcome to my channel Easy Day To Day Life. आज की वीडियो में मैं आपको घर में बेकार पड़े कप्स की मदद से planters बनाना सिखाऊंगी और साथ में कुछ ऐसे plants के बारे में भी बताऊंगी जो आप कप्स में बिना होल किए बहुत ही इजीली grow कर सकते हैं। और मैं आपको सिक्स plants के बारे में बताने वाली हूँ। बहुत ही अमेजिंग और हेल्पफुल वीडियो होने वाला है, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना तो बनता है। चलिए फिर हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास बहुत सारे ये पुराने टूटे हुए कप्स रखे हुए थे जिनका मैंने यूज़ किया है। कुछ काफ़ी ज़्यादा पुराने हो गए थे। कप्स को पेंट करने के लिए यहाँ पर मैं एक्रेलिक कलर्स का यूज़ कर रही हूँ। तो हम अपने फर्स्ट plant की बात कर लेते हैं जो कि है वॉन्डरिंग ज्यू, जिसको आप शेड में रखें और साथ में इसे सिरामिक के cup में बहुत इजीली grow किया जा सकता है। ज़्यादा पानी की इसको ज़रूरत नहीं होती है। और जैसे नॉर्मली planters के लिए हमें बॉटम पे होल करना पड़ता है ना, यहाँ पे cup में आपको किसी टाइप का होल करने की ज़रूरत नहीं है, ये यूं ही बहुत अच्छे से grow हो जाएगा। और आप अपनी बालकनी को, होम को एक बहुत ही अच्छा लुक दे सकते हैं इन plants की मदद से। तो इसको आप ज़रूर ट्राई करिएगा। तो यहाँ पे मैंने cup के ऊपर कुछ सर्कल्स बनाए थे और इनको आउटलाइनिंग दे रही हूँ मैं ब्लैक एक्रेलिक पेंट से। अब cup के हैंडल को हमने ग्रीन पेंट से पेंट कर दिया और ये काफ़ी सुंदर हमारा डेकोरेट हो गया है। सो गाइज, आपके पास कोई भी चाय का cup हो, कॉफ़ी का मग हो, बहुत ही आराम से आप उसको यूज़ कर सकते हैं। सेकंड plant है हमारा स्पाइडर plant, जिसको इंडोर्स में रखना मैं ज़्यादा प्रेफर करूँगी। और इसे grow करने के लिए आपको बहुत ही कम मिट्टी की ज़रूरत है, बिल्कुल भी ज़्यादा मिट्टी इसमें यूज़ नहीं होती है। पानी भी अगेन बहुत ही लिमिटेड लगता है और ये बहुत ही अच्छा सा grow हो जाता है। साथ में गाइज, इस cup को डेकोरेट करने के लिए यहाँ पे जैसे नॉर्मली ही हमारी जो क्रॉकरी होती है उसके ऊपर बहुत ही सुंदर सुंदर से प्रिंट्स होते हैं, तो मैंने सेम उसी को फॉलो करते हुए इसको डेकोरेट किया है। काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। कई बार हमारी क्रॉकरी पे जो ये डिज़ाइंस होते हैं वो मिटने लग जाते हैं, रब होने लग जाते हैं, तो वो भी अच्छा नहीं लगता है। बट आप इसको ऐसे करके रिक्रिएट कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा planter के तौर पे ये यूज़ होगा। थर्ड plant की बात करते हैं जो कि है जेड plant. ये तो आप सीरियसली चाय के cup में भी बहुत आसानी से grow कर सकते हैं। आपके पास कोई भी टूटा हुआ चाय का cup हो, जैसे उसका हैंडल टूट गया हो या बहुत ज़्यादा पुराना हो गया हो, तो उसको आप यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसकी जो जेड plant की कुछ कटिंग्स इसमें लगाकर इसको grow करिए, बहुत अच्छा लगेगा। और ये cup भी मैंने काफ़ी अलग तरीके से डेकोरेट किया है। इस पे भी पूरा ग्रीनरी का इफेक्ट दिखाने के लिए ग्रास वगैरह मैंने यहाँ पर बनाई है, जो कि बहुत अच्छी लग रही है। अब यहाँ पे हम अपने फोर्थ cup के ऊपर आ गए हैं। तो अगला plant है हमारा स्नेक plant. ये भी बहुत आसानी से चाय के cup में, कॉफ़ी मग में grow हो जाएगा। इसको पानी की बहुत ही कम ज़रूरत होती है और बहुत अच्छे से grow होता है। आराम से काफ़ी लंबे समय तक ये चलता है। आप अपने होम को एक बहुत अच्छा लुक दे सकते हैं। साथ में plants तो हमें खुद से ही बहुत अच्छी पॉजिटिव फीलिंग देते हैं।
तो ये जो यहाँ पे मैं कप डेकोरेट कर रही हूँ ना, ये मैं इनके अंदर planters लगाऊँगी तो उसके लिए मैं इनको डेकोरेट कर रही हूँ। और मतलब जो क्रॉकरी के ऊपर प्रिंट था, मैंने उसी को काफ़ी हद तक फॉलो करके डेकोरेट किया है तो वो और आसान हो जाएगा। अगर आपकी पेंटिंग कोई बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है तो भी आप ऐसा कर सकते हैं। साथ में अब नेक्स्ट हमारा जो plant होगा वो होगा सिंगोनियम और इसको मैं कॉफ़ी मग में grow करूँगी तो यहाँ पे एक वो जो बेसिकली ब्रांड नेम होता है उसके ऊपर मैंने कलर का पूरा लेबल लगा दिया है। अब इसके ऊपर एक अच्छा सा पॉजिटिव सा कोट लिख के हम इसको डेकोरेट करेंगे। सिंगोनियम plant जो है वो छोटे से प्लास्टिक पॉट में, cup में काफ़ी आराम से grow हो जाता है और सेम चीज़ है उसके लिए भी कि बहुत ही कम पानी में बहुत अच्छे से grow होता है। तो ये नीचे पूरा मैंने ऐसे लीफ का लुक दिखाकर यहाँ पर मैं लिख रही हूँ grow, जो कि काफ़ी पॉजिटिव हमें एक वर्ड लगता है, जो हर चीज़ में हमें बहुत पॉजिटिव लगता है। इसको यहाँ पे मैंने ब्लैक कलर से लिखा है ताकि ये बहुत अच्छे से हाईलाइट हो। अब नेक्स्ट जो cup है, ये बिल्कुल ही इसका हैंडल टूट गया था तो इसके ऊपर मैंने ब्लू पेंट से ये टेक्सचर पूरा क्रिएट किया है, कहीं पे लाइट कहीं पे डार्क और इसके ऊपर भी मैं काफ़ी पॉजिटिव एक कोट लिख रही हूँ। नेक्स्ट जो हमारा plant है वो है रियो। इसकी कटिंग्स भी आप यहाँ पे कॉफ़ी मग में या फिर किसी चाय के cup में बहुत आराम से इसे कटिंग्स को लगाकर आप इसको grow कर सकते हैं। और ये जितने भी plants आज के वीडियो में मैंने आपको बताए हैं, सिक्स के सिक्स बहुत ही कम पानी में और बहुत ही कम केयर में बहुत अच्छे से grow हो जाते हैं और एक बहुत ही पॉजिटिव ये वाइब देते हैं। तो यहाँ पे मैंने लव, लिव और लाफ लिखा है और इसको बीच में ब्लैक पेंट से मैंने हाईलाइट भी किया है। तो ये देखिए गाइज, ये हमारे cup का फाइनल लुक है। I hope आपको आज का ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। इससे आपके घर में जो भी पुराने बेकार पड़े हुए कप्स हैं वो भी यूज़ में आ जाएंगे और plants जैसे हम सबको बहुत पसंद होते हैं तो वो भी आप grow कर सकते हैं। बालकनी होम वगैरह के लिए इनको यूज़ कर सकते हैं। और मैंने सिक्स plants के बारे में भी आपको बताया, तो ये तो बहुत यूज़फुल वीडियो था। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस करें ताकि आगे आने वाले वीडियोस के अपडेट्स आपको मिलते रहें। बाकी जितने भी प्रीवियस वीडियोस हैं उनके लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको अवेलेबल हो जाएंगे, तो आप उनको ज़रूर चेकआउट करें। तो अब मैं मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही क्रिएटिव आइडियाज़ के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।